आपका सुआगत है एक किताब है दोस्तो जिसका नाम है किसमत की खोजल में और पुरे दुनिया में दोस्तो दो करोड से भी जादा कॉपिज इसकी बेची गई है तफुए जो किताब है इसमें एक जो बात लिखी है मुझे सच में बहुत ही अच्छी 살गी उस कितब में कुछ इस तरीके से बाते कही है दोस्तों कि कि आपको पता है कि आपकी उमर क्या है उमर को लेकर पहले तो मतलब बोलते थे कि लड़कियों को उमर मत पुछो कोई फीमेल है तो उसको उमर मत पुछो लेकिन आजकल मुझे लगता है कि कोई लड़के होंगे उसको भी उमर मत फुचो ऐसे लगता है क्योंकि उमर के बारे में फटक से इंसन बोलते हैं एकदम तुरण एकदम बाकी के चीजों का तो हम जवाब दे देंगे कहा पर रहते हो कहा से हो लेकिन उमर का जब हमें लिखना है दोस्तों कि हमारी आत्मा की आखिर उमर कितनी है मैं पुरी आत्मा की भी यहाँ पर आज बात नहीं करूंगा आत्म लोग से रिलेटेड मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि उस किताब में कुछ इस तरीके से मतलब कही गई है बाते कि मैं समझा एक जीवन जी र तो ऐसे भी लोगों कि मैं बात नहीं कर रहा है मैं यह कह रहा हूँ कि क्या हम अनुभों के बल पर मतलब कोई एक इनसान है उसने आप तक इतनी जिन्दगी जी वो महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन उसने किस चीजों का सामना किया क्या क्या सिट्वेशन उसके जीवन में इसके मुताबिक अगर हमें यह कहा जाए कि तुम्हारी उमर कितनी है यह कहो तो आप क्या कहेंगे दोस्तों मुझे पता है कि बहुत सारे लोग जो यह वीडियो देख रहे जब मेरे भी मन में मतलब यह जब मैंने पहले बार बात सुनी तब मतलब मुझे यही लगा कि नह 12-16 साल होए फिर भी वो बोलेंगे कि मैंने यह देखा है मैंने वो देखा है तो ऐसी भी लोग बोल सकते है कि मुझे लगता है कि मेरी तो आत्मा की उमर बहुत जादा है या फिर मेरी उमर बहुत जादा है लेकिन इस तरीके से चीज़े कभी-कभी नहीं होती मैंने दिखा है वो कहता हूँ दोस्तों कभी-कभी कुछ मतलब मुझसे बहुत जादा बड़े वी लोग लेकिन कुछ ऐसी वो चीज़े कर देंगे तो हमें लगता है कि इस इंसान की शायद उमर मुझसे कम हो सकती है हाँ एज में वो मुझसे बड़ा हो सकता है उमर में लेकिन फि इससे भी छोटा हूँ क्योंकि इसने जिस तरीके से हैंडल किया इससारी सिच्वेशन को मैं तो मतलब उस तरीके से नहीं हैंडल कर सकता तो इस तरीके से भी बहुत सारी चीज़े होती है दोस्तों तो मुझे ऐसे लगता है कि सारी ही चीज़ों में हम सब मतलब करती थी, बाद में उस बिल्ली के लिए उसने एक चोटा सा ऐसे होल वहाँ पे चोटा सा कर दिया ताकि दरवाजे का बार बार आवाज नाये जब वह आती थी, बाद में उस बिल्ली के दोस्तों बच्चा हुआ, तब बच्चा होने के बाद इसने उसके बच्चे को भी एक पर ताकि वो वहाँ से आए लेकिन उसका जो बच्चा है वो बिल्ली के यहाँ से उसके ही हुल से आता था तब इसके दिमाग में आया कि जहाँ से बिल्ली आ सकती है तब वहाँ से उसका बच्चा भी आ सकता है मतलब कि है दोस्तों न्यूटन देखा जाए तो इतना जिसने गुरत्वा करशन का नियम मतलब दुनिया के सामने रखा वो इतना इंसान मतलब एक छोटी सी चीज में वो कहिना कि अपने आपको अच्छे से वो सोच नहीं पाया तो कुछ चीजों में कमज़र होते हैं ऐसे ही मुझे लगता है मैं एकदम किया है उसके बलुबुते पर अपने आपको मतलब पूछ सकते हैं कि आखर हमारी उमर कितनी है हमें सिच्वेशन का सामना करना उसमें मजबूत बनना बुरी से बुरे मतलब कंडिशन में अभी हम कितना स्थीर रहते हैं हमारा मन जो मन है वो कितना अविचलित रहता है ऐसी जो बाते हैं दोस्तों वो हमारी आत्मा के लिए बहुत जादा महत्वपूर्ण है इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि दोस्तों हमारी सिच्वेशन को हम कितना अच्छे से हैंडल कर पाएंगे इस कितब में और भी एक बात कही है कि इंसान को सिखाने के लिए बहुत बार जो टीचर होता है दोस्तों वो दुख ही है जो दुख है वही इंसान को बहुत बार अच्छे से सिखा सकता है इस बात को हम माने या फिर ना माने लेकिन दोस्तों ऐसी जो बात है वो आतमा के लिए बहुत बार जरूरी होती है मैं भी मतलब बहुत बार यही सोचता था और अभी भी सोचता हूँ कि इंसान के यह मतलब जीवन में दुखी किवाता है अगर कोई एक अच्छा इंसान होगा तो वो सुख से भी बहुत कुछ सेख सकता है लेकिन बहुत बार दोस्तों जो दुख है जो धोका है या फिर जो बुरी सिच्वेशन है जो मतलब एक लाचारी है जो मजबुरी है एसी जो चीज़े है इंसान को कितना मजबुत बनाती है उतना सुख बहुत बार नहीं बना सकता यह सच है दोस्तों तो इस तरीके से दोस्तों हमें अपने जीवन में जो भी संब्सा आती है उसका अच्छे से हल दुनना उसमें जीवन में आगे बनने की कोशिश करना कभी कभी कुछ बुरी सिच्वेशन से भी बहुत कुछ अच्छा निकल सकता है उस तरीके से कोशिश करना ऐसी जो बाते हम सब के आत्मा के लिए बहुत ज़ादा महेतो पुर्ण है दोस्तों तो उस तरीके से हमें अपने जीवन में आगे बनना होगा तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं आप अपना अपने परिवार का खयाल रखना आपका बहुत बहुत धन्यवात डिवाइन हिलिंग कोर्स ये कोर्स ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है जिनोंने किसे अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही जादा दुखी है इस कोर्स में हमारे मारकदर्शक आत्मा को प्रार्थना करना, उनसे जवाब दुने की कोशिश करना, उसके साथ साथ धेन की उचीत विधी को समझना, हमारी अध्यात्मिक प्रगति के लिए और जो महत्पपुर्ण बाते हैं वो इस कोर्स में आपको सिखाई जाएंगी अगर आप इस कोर्स के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो कुर्पया इस नंबर पे वाटस अप मैसेज करें